यह है class seventh English new gems Ratna Sagar lesson number thirteen the Tempest. यहाँ पे टेम्पेस्ट वर्ड का मतलब है तूफान और ये चैप्टर लिखा हुआ है William Shakespeare ने। इस स्टोरी को पढ़ने से पहले हम यहाँ पे इसके इंट्रो के बारे में जान लेते हैं। इंट्रो में लिखा हुआ है, एक दिन प्रेस प्रोस्पेरो जो एक जादूगर हैं अपनी बेटी को बताते हैं एक कहानी अपने अतीत की। इसमें वो वो कहानी बताते हैं जो उन्होंने पहले शुरू की थी पर अभी तक ख़त्म नहीं हुई थी। और इस कहानी में ये बताने वाले हैं कि कैसे बारह साल पहले वो इस आइलैंड पे आए जहाँ पर वो रहते हैं। और इस स्टोरी को अब हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं कि इस स्टोरी में आखिर क्या होगा। स्टोरी की स्टार्टिंग यहाँ से हुई है कि दूर एक सुनसान आइलैंड पर एक बुद्धिमान व्यक्ति अपनी बेटी के साथ रहता था। उस बुद्धिमान व्यक्ति का नाम था प्रोस्पेरो और वो एक जादूगर था। उसकी बेटी का नाम मिरांडा था और वो एक जवान सोलह साल की लड़की थी। प्रोस्पेरो जादू की कला बहुत ही अच्छे से जानता था और वो इतना अच्छा था जादू की कला में कि वो वहाँ पे रहने वाली स्पिरिट्स यानी आत्माओं और यहाँ से एल्व्स से अपनी बातें मनवा लिया करता था और उन्हें काम दिया करता था। उन्हीं सभी स्पिरिट्स में से एक मुख्य स्पिरिट थी जिसका नाम था एरियल। वो बहुत ही इंपॉर्टेंट थी अपने मा, आ, मास्टर के लिए। वो एक ऐसी क्रिएचर थी जो कि अपने मास्टर की वफादार होने के साथ साथ थोड़ी शरारती भी थी। एरियल बहुत बिल्कुल इनविजिबल थी, वो आत्मा बिल्कुल इनविजिबल थी, यानी वो किसी को नहीं दिखाई देती थी, सिर्फ प्रोस्पेरो को, उन जादूगर को ही सिर्फ वो दिखाई देती थी। और प्रोस्पेरो अपने जितने भी मेन काम होते थे, जितने भी मेन टास्क होते थे, सभी काम उसी को सौंपता था। एक दिन प्रोस्पेरो ने एक डरावना सा जो तूफान है वो क्रिएट किया अपनी जादुई शक्ति से और अपनी बेटी को उस बीच पर ले गए जहां पर शिप जो है उस तूफान से के सामने स्ट्रगल कर रहा है उससे निकलने की और उनकी लहरों से। उस शिप को देखकर ऐसा लग रहा था कि अगले ही क्षण वो जो है, अगले ही मोमेंट वो डूबने वाली है और उस पर सवार होने वाले जितने भी यात्री हैं वो भी उस पर उसके साथ डूब जाएंगे। जब उन्हें आवाज़ आई उस शिप से कि और उन्हें पता चला कि उस शिप पर कुछ ह्यूमन बीइंग्स भी हैं, कुछ इंसान भी है, जैसे कि वो लड़की और उसके फादर वहीं पर थे, उन्हें ये आवाज़ आ गई थी, तो उस मिरिंडा के मन में दया आ गई उन सभी के लिए। वो अपने फादर से कहती है कि अगर आपने ये वंडर क्रिएट किया है तो उन लोगों पर दया करो जो उस शिप पर सवार हैं, उनको डूबने मत दो। उसके फादर कहते हैं अपनी बेटी से, my child, अपने बेटी को संतुष्ट करते हुए कि चिंता मत करो, उस पर जितने भी लोग सवार हैं उनको कोई भी नुकसान नहीं होगा। वो थोड़ी देर रुकते हैं और फिर अपनी बात को आगे बढ़ाते हैं। वो कहते हैं, मिरांडा, मिरांडा, वो समय आ चुका है जब मैं तुम्हें सब कुछ बताने वाला हूँ। बारह साल पहले मैं मिलन का शासक था और मेरी सिर्फ तुम ही एक इकलौती बेटी थी और मेरी प्रिंसेस थी और मेरी ही उत्तराधिकारी थी।
उस समय मेरा जो इंटरेस्ट था, मेरी जो रुचि थी वो थी जादूगर, जादुई पढ़ाई में, जादू की पढ़ाई में मेरा इंटरेस्ट था स्टडीज़ में, और मैं ज़्यादातर समय अपना उन्हीं स्टडीज़ में, उन बुक्स को स्टडी करने में निकाल दिया करता था। तो इस वजह से जब मैं ज़्यादा बिजी होने लगा तो मैंने अपना जो ड्यूकडम है, अपना जो साम्राज्य है, जो एरिया था जिस पर वो राज करते थे, वो साम्राज्य का जो कारोबार है उसने अपने यंग ब्रदर एंटोनियो को के हाथों सौंप दिया कि वो अब उसके काम को संभालने वाला है। उन्होंने उस पर, वो कहते हैं कि मैंने उस पर भरोसा किया पर उसने मेरे भरोसे को गलत साबित किया और वो नमक हराम निकला और तुम ये देख ही रही हो। वो कहता है कि उसने मेरा एक, एक षड्यंत्र रखा, रचा और मेरा ड्यूकडम मुझसे छीन लिया और वो इसमें कामयाब हुआ अपने एक साथी के साथ जो कि नेपल्स का किंग था। नेपल्स के राजा ने उसका साथ दिया इस गलत काम में। मेरा चालाक भाई जिसने मुझे एक टूटी हुई बोट पर डाल दिया, टूटी और ख़राब बोट पर डाल दिया, ना ही उसमें कुछ सामान रखा जिससे हम उस बोट को चला सकें। यहाँ पे ओर्स और सेल्स ये सामान है, चापू जो बोट को चलाने के लिए यूज़ होती हैं, और हमें समुद्र के बीच धकेल दिया। उसने सोचा कि हम जल्दी ही इस नाव में रहकर जल्दी ही मर जाएंगे, पर फॉर्चुनेटली मेरा एक दोस्त जिसका नाम था गोंजेलो, उसकी वजह से हम बच गए। उसने बोट में पानी, कुछ खाने का सामान और कुछ कपड़े रख दिए और मेरी सबसे कीमती चीज़ जो थी माई, जो थी मेरी बुक, मैजिक की जादुई बुक थी, वो भी मेरे साथ रख दी। मैं thanks करता हूँ, मैं धन्यवाद करता हूँ गोंजेलो को, जिसकी वजह से हम इस आइलैंड पर बच पाए, इस आइलैंड पर हैं। अब प्रोस्पेरो अपनी बात को कंटिन्यू करते हुए कहते हैं कि मैं यहाँ पे बता रहा हूँ कि मैं तुम्हें यहाँ पे इसलिए लाया हूँ, मैं बताने के लिए कि मैंने इस तूफान का निर्माण क्यों किया है। तुम उस सामने वो शिप को देख रही होगी, उस शिप पर मेरे सभी दुश्मन हैं। उस पर मेरा दुश्मन मेरा ब्रदर एंटोनियो है और वो राजा जिसने मेरी मदद, ब्रदर की मदद की थी, kings of Nepal, king of Nepal, वो भी उसी नाव पर सवार है। और तुम देखना वो जल्द ही अब वो बहते हुए यहाँ पर किनारे पर पहुँच जाएंगे और मैं उनसे आमने सामने मिल पाऊंगा। वो मेरी ताकत देखेंगे और मेरी दया पर ही जिएंगे। प्रॉस्पेरो इतनी बात कहकर थोड़े शांत हो जाती हैं। वो अपनी बेटी को अपनी जादुई छड़ी से छूते हैं और अपनी जादुई छड़ी से छूकर उसे सुला देती हैं। अब क्यों सुलाते हैं उसके बारे में भी आगे बताया गया है कि वहाँ पर एरियल आ जाता है। एरियल वही स्पिरिट थी, वो एरियल स्पिरिट आती है और अपने मालिक को बताती है कि उसने वहाँ पे एक पैसेंजर्स के साथ और जो क्रू मेंबर्स हैं वहाँ के जितने भी शिप पर लोग हैं उनके साथ क्या किया है। अब मिरिंडा को उसने इसलिए सुना, सुला दिया था कि मिरिंडा जान जाती या उसे आभास हो जाता कि अगर वो देखती कि उसके फादर जो है किसी हवा में बातें कर रहे हैं, क्योंकि जो मिरिंडा थी उसकी बेटी, उसको नहीं पता था एरियल के बारे में कि कोई ऐसी स्पिरिट भी है जो किसी और को नहीं सिर्फ उसके पिता को ही दिखाई देती है, उसके बारे में नहीं जानती और शायद उसको पता चल जाता है, भनक हो जाती इस स्पिरिट के बारे में।
तो उसके पिता उस स्पिरिट से कहते हैं, well my brave spirit, brave मतलब बहादुर। वो अपनी बहादुर स्पिरिट से उसे एरियल से कहती हैं कि तुमने अपना टास्क कैसे परफॉर्म किया, कैसे पूरा किया। तो एरियल उनको अच्छे से सारी डिस्क्रिप्शन में उसके तूफान के बारे में बताती है, कैसे उसने आतंक मचाया उस तूफान ने, क्या क्या बर्बादी की उसने, और कैसे राजा का बेटा जिसका नाम है फर्डिलैंड, यहाँ पे ध्यान रखना राजा का बेटा नाम है फर्डिलैंड, वो कैसे उस समुद्र में सबसे पहले उसने जंप किया। वो अब फिर स्पिरिट से कहते हैं, तुमने बहुत ही अच्छा काम किया, you you done well, you have done well, my gentle spirit, now जाओ अब उस यंग प्रिंस को लेकर मेरे हमारे पास लेकर आओ, मेरी बेटी को उसको देखना चाहिए। प्रेस्पेरो मन ही मन स्माइल करते हैं क्योंकि उनके दिमाग में कुछ चल रहा होता है, कुछ सीक्रेट थॉट्स चल रहे होते हैं, उस थॉट के बारे में भी अब हम आगे जानने वाले हैं। प्रोस्पेरो उसको कमांड देते हैं, उस स्पिरिट को, एरियल को कमांड देते हैं और कहते हैं कि अगर उसने ये सारी काम पूरा कर दिया तो वो प्रॉमिस करते हैं कि उसको आज़ाद कर देंगे जब काम कंप्लीट हो जाएगा। एरियल भी आज्ञाकारी की तरह उनकी बात मानकर वहाँ से उड़ जाता है और फर्डिलैंड के पास पहुँच जाता है जो कि पत्थरों पर बड़े ही उदास से बैठा हुआ था। वो कहता है, कम सर, फॉलो मी, मेरे मेरे साथ आओ सर। इतनी बात वो के जो एरियल है वो उससे फर्डिलैंड से बोलता है। अब यहाँ पे जो यंग प्रिंस था यानी फर्डिलैंड, वो बहुत ही हैरान हो जाता है उस आवाज़ को सुनकर, क्योंकि वो खाली एयर से आ रही थी, हवा से आ रही थी, वहाँ पे कोई भी दिखाई नहीं दे रहा था। पर फिर भी वो उस आवाज़ की बात मान लेता है और उसी के पीछे फॉलो करने लगता है। एरियल उसको दिशा दिखाने के लिए, उसे रास्ता दिखाने के लिए गाना गाना शुरू कर देता है और गाने के साथ साथ वो उसको प्रोस्पेरो और मिरेंडा के पास ले जाता है जो कि पेड़ की छाँव में बैठे हुए थे। मिरिंडा पहली बार फर्डिलैंड को देखती है और वो अपनी आँखों पर बिलीव नहीं कर पाती, क्योंकि उसने अपने फादर के अलावा किसी और आदमी को पहले कभी नहीं देखा था। वो उस आदमी को, उस प्रिंस को देखकर कहती है, फादर देखो कितना ब्यूटीफुल क्रिएचर है, क्या ये भी एक स्पिरिट है, क्या भी ये भी एक आत्मा है? तो उसके फादर कहते हैं, नो चाइल्ड, ये कोई स्पिरिट नहीं है, ये तो खाना खाती है और सोती है जैसे हम करते हैं, ये एक इंसान है, ठीक है, जैसे कि ये इंसान है जो कि हमने उस शिप पर देखे थे, उस नाव पर जो तूफान में घूम रही थी। ये इंसान तो यहाँ पर अपने साथियों की तलाश कर रहा है और घूम रहा है, अपने साथियों की तलाश कर रहा है। मिरिंडा मिरिंडा उस बहुत खुश हो जाती है उस हैंडसम प्रिंस, यंग प्रिंस को देखकर। वो सोचती थी कि जितने भी मैंस हैं उनका जो फेस है वो सीरियस फेस होगा, सीरियस स्वभाव होंगे उसके फेसेस पे, उसकी उनकी बड़ी बड़ी दाढ़ी होती होंगी, जैसे बिल्कुल उनके फादर की तरह। उसके फादर की भी बड़ी बड़ी दाढ़ी थी, वो भी सीरियस रहते थे। तो फर्डिलैंड जो था प्रिंस, वो भी हैरान हो गया ऐसी लड़की को देखकर, इतनी सुंदर लड़की को देखकर जो ऐसी जंगली इलाकों में और एक सुनसान इलाकों में थी।
वो उसे सोचने लगा कि उसे देखकर कि यह शायद इस आइलैंड की कोई देवी होगी और उसी तरीके से उसे सम्मानित करता रहा। पर मिरांडा उसे बड़ी ही डर भरे स्वभाव से थोड़ी हिचकिचाते हुए बताती है कि वो कोई गोडेस नहीं है, कोई देवी नहीं है, वो तो एक सिंपल लेडी है, ठीक है, सिंपल लेडी है। प्रोस्पेरो बहुत ही खुश होता है ये इन दोनों को देखते हुए। प्रोस्पेरो यानी उनके फादर बहुत ही खुश होते हैं देखकर कि दोनों के दोनों एक ही पहली नज़र में एक दूसरे को प्यार करने लगे। उसी समय एट द सेम टाइम वो इनके प्यार को भी परखना चाहता था, वो टेस्ट लेना चाहता था कि ये सच में अच्छे प्यार करते हैं या नहीं, तो उसके सामने वो डिफ़िकल्टी ला देती हैं। अब देखो डिफ़िकल्टी क्या लाते हैं। प्रोस्पेरो यानी उनके फादर फर्डिलैंड से बड़ी बेरुखी से बोलते हैं, तुम तो एक जासूस हो और तुम यहाँ पर शायद हमारे जो आइलैंड है उसको चुराने लाए हो, हमसे छीनने आए आए हो, पर मैं तुम्हें बता दूँ तुम ऐसे काम करने में बिल्कुल भी कामयाब नहीं होगे। मैं तुम्हें यहाँ पर बांध कर रखूँगा और तुम्हें खाने के लिए सिर्फ सेल्फिश और रूट्स दिया करूँगा। मिरांडा ये बात सुनकर रोने लग जाती है। वो कहती है अपने फादर से कि आप इतने निर्दयी कैसे हो सकते हो, कुछ तो दया करो इन पर। बट प्रोस्पेरो उनके फादर इनकी बात को बिल्कुल नहीं सुनती और फर्डिलैंड को मुश्किल काम सौंप देते हैं। वो कहते हैं इन लकड़ी के बड़े बड़े जो लकड़ी के गठड़े हैं इनको उठाओ, और ऐसा कमांड उसको देते हैं, ऑर्डर देते हैं और काम कराते हैं। पर फर्डिलैंड जो कि एक प्रिंस था वो जल्दी ही थक जाता है। अब वो थक इसलिए जाता है क्योंकि वो तो प्रिंस है और उसे ऐसे काम करने के, इतने हार्ड वर्क करने की कभी आदत नहीं थी। मिरांडा उसको पाती है कि वो एक लकड़ी के टुकड़े पर, यानी प्रिंस जो है वो एक लकड़ी के टुकड़े पर थका हारा बैठा हुआ है। पर मिरांडा और वो प्रिंस ये बात बिल्कुल भी नहीं जानते थे कि उनके जो फादर हैं उन्हें देखकर बहुत ही खुश हैं और स्माइल भी कर रहे हैं, क्योंकि वो जो फादर थे उनके वो वहाँ पर इनविजिबली उनको देख रहे थे। मतलब वो उनको दिखाई तो नहीं देख रहे दे रहे थे, पर उनके पास ही वो खड़े थे और उनको देख रहे थे, खुश थे और उनको देखकर मुस्कुरा रहे थे और उनकी सारी, उनके पास खड़े खड़े उनकी सारी बातें वो सुन रहे थे। और वो ये जानकर बहुत ही खुश थे कि वो दोनों बहुत ही प्यार में पड़ चुके हैं एक दूसरे से। फर्डिलैंड वो प्रिंस पूछता है फर्डिलैंड कि तुम्हारा लड़की से कि तुम्हारा नाम क्या है, तो वो लड़की जो गर्ल है वो बताती है कि मेरा नाम मिरांडा है। और ये बात जो है उसके फादर ने बिल्कुल मना की थी कि अपना नाम कभी किसी को मत बताना, पर उसने अपनी बात फादर की आज्ञा का पालन यहाँ पे नहीं किया और अपना नाम बता दिया। इन्हीं सभी बातों में फर्डिलैंड बातें बातें करते हुए फर्डिलैंड यानी वो प्रिंस बताता है कि एक दिन वो नेपल्स का राजा बनेगा और वो नेपल्स का राजा बनने के बाद कि वो उसकी रानी, वो उसे अपनी रानी बनाना चाहेगा। तो मिरिंडा उसकी ये बात सुनकर बहुत ही खुश हो जाती है और वो आंसर बहुत ही सिंपल वे में देती है, कहती है कि मैं तुम्हारी वाइफ ज़रूर बनना चाहूँगी अगर तुम मुझसे ज़रूर शादी करोगे तो। प्रेस्पेरो उनका फादर यानी प्रेस्परो उनके फादर इनकी बात सुनकर बहुत ही खुश हो जाते हैं। उनके लिए इतनी बात सुनना काफ़ी था कि उसने बताया था कि वो उसको अपनी, उसकी बेटी को अपनी वाइफ बनाना चाहता है। तो इतनी बात सुनकर वो खुश हो जाता है और वो समझ जाता है कि ये दोनों एक दूसरे से सच्चा प्यार करते हैं। फिर वो अपने आप को विजिबल कर लेता है, यानी वो उनको अब दिखाई देने लगता है और एक सुंदर सी स्माइल, बहुत ही दया वाली स्माइल से उनकी तरफ देखता है और कहता है, मैंने सारी बातें सुन ली है फर्डिनेंड, मैंने शायद तुम्हारे साथ बहुत ही बुरा व्यवहार किया है और मैं ये मानता हूँ, पर मैं अपनी जो गलती है उसको सुधार भी रहूँगा। मैं अपनी बेटी तुम्हें सौंपता हूँ और मैं तो सिर्फ तुम्हारी जो प्यार है उसकी स्ट्रेंथ को टेस्ट करना चाहता था। अब मुझे यहाँ से जाना चाहिए और दूसरा मुझे काम है, वो मुझे कुछ और भी काम है, मैं वो उसको पूरा करके आता हूँ। यहाँ पे आराम से बैठो और बातें करो। मिरांडा और फर्डिनेंड दोनों बहुत ही खुश थे इनकी बात सुनकर। प्रेस प्रोस्पेरो अब एरियल अपनी स्पिरिट के पास जाते हैं, उस स्पिरिट के पास, और कहती है, वेल माई ब्रेव स्पिरिट, क्या खबर है मेरे भाई की और किंग ऑफ नेपल्स की। एरियल वो स्पिरिट हंसती है और कहती है कि वो तो बिल्कुल पागल से हो गए हैं, वो बिल्कुल अधमरे हो गए हैं भूख और कमजोरी की वजह से। मैंने उनकी जो बुराई है उनको याद दिलाई है, उन्होंने कैसे आपके साथ बुरा किया है वो सब कुछ मैंने याद दिला दिया है और उनको जैसे आपने कहा था उनको पनिश भी बहुत किया है। और तुम्हें आपको शायद उनका चेहरा देखना चाहिए था, आपको होना चाहिए था वहाँ पर, उनका चेहरा देखना चाहिए था। उन्हें अब अपने किए पर पछतावा हो रहा है। यहाँ पर रिमोर्स होता है पछतावा, तो पछतावा हो रहा है उन्हें अपनी किए पर कि जो उन्होंने बुराई काम किए हैं उन पर उन्हें को पछतावा हो रहा है। और मुझे उनकी ये दशा देखकर बहुत ही दया आ रही है उन पर। अब यहाँ पे देखो पीटी वर्ड जो है बार बार यूज हो रहा है, पीटी मतलब होता है दया, ठीक है, तो मुझे दया आ रही है उन पर। अब कहते हैं जो वो जो फादर है उनके, वो कह रहे हैं कि इफ़ यू पिटी देम, अगर तो आपको तुम्हें उन पर दया हो रही है, आ रही है, तुम तो एक स्पिरिट हो, जब तुम पे उस पर दया हो रही है, मैं तो एक ह्यूमन बीइंग हूँ, मैं तो एक इंसान हूँ उन्हीं की तरह, तो सोचो मुझे कितनी दया आ रही होगी उन पर। उनको चलो ऐसा करो मेरे पास लेके आओ, ठीक है, सभी को। एरियल फिर आज्ञा मानकर वहाँ से उड़ जाता है और फिर अपने दोबारे से जैसे वो प्रिंस को लेकर आए थे वैसे ही म्यूज़िक बजाते हुए उनको डायरेक्शन देते हुए उन सभी जो लोग अपने किए पर पछतावा कर रहे हैं उनको सभी को लेकर प्रोस्पेरो के गुफा तक लेकर आते हैं। उनके साथ गोंजेलो भी था। गोंजेलो वही व्यक्ति है जिसने 12 साल पहले प्रोस्पेरो को की मदद की थी, उस नाव में खाना रखकर, कपड़े रखकर, ये सब रखकर, ठीक है। और एट द फर्स्ट, पहले समय में वो तीनों व्यक्ति यानी तीनों व्यक्ति कौन है? प्रोस्पेरो, जिसने उनकी, सॉरी प्रोस्पेरो नहीं, गोंजेलो जो जिसने उनकी मदद की थी, एंटोनियो जो उनके भाई था, और किंग ऑफ नेपाल्स। ये तीन व्यक्ति, ये तीनों उनको पहचान नहीं पाए। अब पहचान इसलिए नहीं पाए क्योंकि वो मैजिकल जादू की लिबास में थे, जादूगर के लिबास में थे, उनकी वाइट दाढ़ी आ चुकी थी और वो उनको तब पहचानते हैं जब प्रोस्पेरो गोंजेलो, गोंजेलो को शुक्रिया करते हैं उनकी लाइफ बचाने के लिए और उनकी बेटी की लाइफ बचाने के लिए। एंटोनियो उनको पहचान कर उनसे माफ़ी माँगता है कि उनको माफ़ कर दें, और किंग भी, किंग ऑफ नेपाल्स भी ऐसा ही करता है। दोनों उनसे माफ़ी मांगते हैं। प्रोस्पेरो उनको माफ़ करने के लिए तैयार हो जाते हैं और उन्हें प्रोमिस भी किया जाता है कि उनका जो ड्यूकडम साम्राज्य है उनको वापस दिया जाएगा। किंग ऑफ नेप-, नेपल्स, जो किंग ऑफ नेपल्स थे वो उनके लिए प्रोस्पेरो ये कहते हैं किंग ऑफ नेपल्स से कि मैं तुम्हारे लिए, तुम्हारे लिए मेरे पास एक गिफ्ट भी है। और इतना ही कहते ही वो एक डोर ओपन कर देते हैं। डोर को ओपन करते ही उन्हें सामने दिखता है उनका बेटा फर्डिलैंड, जो कि चेस खेल रहा है प्रोस्पेरो की बेटी मिरेंडा से, मिरेंडा से। ठीक है, अब इन दोनों को देखकर वो भी खुश हो जाती हैं। और यही बात यहाँ पे बताई गई है कि great was the joy of father and son to find each other alive and well. यहाँ पर एक दूसरे को देखकर पिता और बेटे दोनों खुश हो जाते हैं कि दोनों जिंदा है और बहुत ही सही है। प्रोस्पेरो कहते हैं let us forgive and forget, एक दूसरे को माफ़ करें और सब कुछ भूल जाएँ, अब हमारी सारी मुसीबत ख़त्म हो चुकी है। और प्रोस्पेरो सभी गेस्ट को, जितने भी लोग होते हैं उन सभी को ये सुनिश्चित कराते हैं, वो बताते हैं कि जितनी भी उनकी, जो भी उनकी शिप थी जो तूफान में फंस चुकी थी वो भी सही है, और जो उस, उस शिप पर मेंबर्स थे, जितने भी लोग थे वो भी बिल्कुल सेफ हैं। अब वो अगले दिन, अगली मॉर्निंग नेपल्स के जाने के लिए तैयार थे और नेपाल जाने के लिए तैयार थे, पर बिफोर द लेफ्ट, पर वो इस आइलैंड से बाहर जाने से पहले प्रोस्पेरो ने अपनी जितनी भी जादूगर, जादुई किताब थी उन सभी को वहाँ पर धरती पर ही एक होल करके, एक गड्ढा कर कर उनको दबा दिया, और साथ ही अपनी जादुई छड़ी भी, जिसकी अब उनको उस मैजिकल पावर्स की अब बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं थी। और उसकी ज़रूरत होती भी क्यों, क्योंकि जितनी भी उसकी इच्छाएँ थी, उस इच्छाएँ थी वो सारी पूरी हो चुकी थी। उनकी इच्छाएँ क्या थी? उनकी इच्छाएँ थी उनका जो ब्रदर है उन्हें अपना ले, वापस मिल जाए। किंग ऑफ नेपाल उसका भी साथ उन्हें मिल गया था, और सबसे, और उनका जो ड्यूकडम उनसे छीना गया था वो भी उनसे मिल गया। और अबाउ ऑल, इन सभी में मेन इंपॉर्टेंट है जो उनकी बेटी थी मिरेंडा, उसकी अब शादी होने वाली थी फर्डिलैंड थे, जो किंग ऑफ नेपल्स का राजा बनने वाला था। नेपल्स का मतलब राजा होता अगला। अब Here the man she loved, हाँ जो उनकी बेटी उसे उससे प्यार करती है। अब नेक्स्ट है प्रोस्पेरो जब जा रहे होते हैं तो वो पीछे मुड़ते हैं और एरियल को देखते हैं और उसको अब उसकी आज़ादी दे देते हैं, जैसे कि उन्होंने वादा किया था कि सारा काम कंप्लीट होने पर वो उसे आज़ाद कर देंगे। तो यहाँ पे वो उसको आज़ाद करते हैं और कहते हैं मेरे प्यारे एरियल। यहाँ पे क्वेंट के मतलब एरियल प्यारे भी होता है, ठीक है। तो मेरे प्यारे एरियल उस स्पिरिट को कहते हैं एक दुख भरे स्वभाव में कि मैं तुम्हें बहुत ही ज़्यादा मिस करूँगा, but go you are now free, पर तुम जा सकते हो और तुम आज़ाद हो। एरियल इन सभी बात को सुनकर बहुत ही खुश हो जाता है कि वो अब आज़ाद है, अब उसे किसी की आज्ञा मानने की ज़रूरत नहीं है। वो खुश होकर उड़ जाता है और अपने गाना जो वो हमेशा गाता है उसको गाता है। Where the big suck there suck I in a cowslip be bell I lie, there I couch when owl do fly, on the bat's back I do fly, after summer merrily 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 shall I live now under the blossoms that hang on the bough. अब देखो इस तरीके से यहाँ पे एक पोए जो भी सॉन्ग है वो गाता है जो उसे पसंद होता है अपनी आज़ादी की खुशी में, और ये स्टोरी यहाँ पर कंप्लीट हो जाती है। और स्टोरी की कंप्लीट पर मैं वही कहना चाहूँगा कि अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है, एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना। इसी तरीके से मैं आपके लिए और भी वीडियोस लाता रहूँगा हिंदी एक्सप्लेनेशन में, कि मैं हर स्टोरी को हिंदी में ही एक्सप्लेन करता हूँ। और थैंक यू, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर करना and have a nice day.